वेल्कम टू नार्ण क्राफ विद्मी आएम सुंपी तो इन इस वीडियो व्यार गोएंग तो डिसकास क्लास सेवन मैच सेप्टर नमबर वन यह दा नेम आप दा सेप्टर इस इंटिजर्स तो सबसे पहले हमें जानना परेगा कि यह इंटिजर्स होते क्या है तो इंटिजर्स अड़ नमबर जिसको हम नमबर राइन पर डुकर सकते हैं तो आप लोगों को साथ पता होकर नमबर लाइन क्या होते हैं तो इस इंटिजर्स को हम वोलते हैं इंटिजर्स तो इसमें से exercise 1.1 का question देख लेते हैं इसमें से question number 1 में दिया गया है write down a pair of integers which question number 1 is sum is minus 7 तो सबसे पहले आप समझ लिजिए कि क्या बोला गया है कि sum is minus 7 मत्तब हमें क्या करना पड़ेगा दो number को add करके minus 7 निकालना पड़ेगा तो इसमें से बहुत सारे number से जिसको हम add करके क्या निकल सकते है minus 7 निकल सकते है तो इसमें से अगर मैं minus 3 plus minus 4 अगर कर दो तो हाँ पर हमें क्या मिलेगा minus 7 मिलेगा is equal कितना आएगा minus 7 आप लोगो से पता होगा कि plus and minus मिलके क्या आता है minus आता है तो plus से minus से minus हो गया and इधर minus 3 है तो minus 3 minus 4 is equal कितना हैगा minus 7 तो the answer is minus 3 plus minus 4 is equal to minus 7 तो next question में दिया गया है difference is minus 10 तो मतलब हमें क्या करना पड़ेगा दो numbers को difference करके मतलब minus करके हमें क्या निकलना पड़ेगा minus 10 तो एसा बहुत चरे number से है ना जिसको हम minus करके क्या निकल पाएंगे minus 10 निकल पाएंगे तो देखो हम क्या लेंगे minus 15 लेंगे minus 15 में से 5 अगर हमें निकलना पड़े तो हमें क्या मिलेगा minus 10 मिलेगा ठीके तो देखो minus 10 तो इसमें हम आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर add लगा दिया लेकिन हमें क्या करना था difference करना था तो इसी लाइन को हम एसे भी लिख सकते जैसे 5 को आगे minus 15 को पीछे अगर हम लिखतेंगे तो इसका अंचर भी क्या आजाएगा minus 10 ही आजाएगा तो इसका अंचर हम इसे लिखेंगे 5 minus 15 is equal minus 10 सबस्ज में आगे तो इसमें से हमें अंचर कितना है या minus 10 आगे तो next question C में आते है तो इसम हमें दिया गया है sum is 0 मतलब दो नंभर को हमें add करना परेगा और add कर के हमें क्या नकालना है 0 निकालना नभर तो इसमें बहुत शारी number से तो मैं क्या लिखूंगी सबसे पहले minus 5 को add करूंगी, क्योंकि हमें sum करने केलिए बोलाएगि तो हम एद करेंगे 5 से थीक है तो माइनस 5 प्लास 5 इस इकोल डू कितना आएगा जिरो आएगा तो इस तांचार क्या आएगा जिरो एसे बहुत चोई नंबर से जैसे माइनस 6 प्लास 6 इस इकोल डू 0 है ना तो एसे अप लोगों को जो मोजी आप लिख सकते हैं ठीक है हो गया अभ है question number two पर यहाँ पर दिया गया है write a pair of negative integers whose difference give my eight okay तो हमें क्या बोला है कि दो number लेना है मतब एक pair लेना है negative pair मतब उस number में क्या होगा दो number होगा इस pair में और दो number ही हमें negative आलेना है ठीक है एंग उसको मतलब क्या करना है minus करके हमें 8 निकलना है तो इसका answer आएगा ओके तो यहाँ पर आप लोग देख लो कि pair of negative integer मतलब जो दो number हम लेंगे उन दोनों को हमें क्या करना पड़ेगा negative रखना पड़ेगा एन उसका अंसर कितना आना पड़ेगा 8 आना पड़ेगा मतलब कि देखो सबसे पहले हम एक एक एक्जाम्पल लेते हैं तो चलो माइनस 6 एन प्लास 2 ठीक है हमें क्या करने को बोला है डिफरेंस करने को बोला है तो यहां पर हम माइनस लिखते हैं तो इसमें एक नहीं आता है हम देख लेते हैं तो बाइनस माइनस हो गया प्लास एंड टो इडर्टा माइनस 6 ओके तो माइनस 6 प्लास 2 इसी करने कितना आएगा माइनस 4 तो यहां पर हमें 8 नहीं आ रहा है हमें 8 चाहिए लेकिन उसको भी पॉुजितिब में है तो अब देख लेते हैं क्या आएगा तो क्या ना परेगा धुडुमें दू नंबर dal के और माइनिस करके यहाँ पर हमें जो नंबर लेना परे वो बड़ा लतो फडुमेंगे तो 11 में से 3 मइस कर के 立 रुंधोट अगर हम थी लेंगे तो कितना आता है देख लेते हैं माइनस 3 है तो माइनस 3 माइनस माइनस प्लास 11 तो इसमें क्या आ गया 11 माइनस 3 is equal to 8 तो इसका अंचा कितना निकल के आ है माइनस 3 प्लास 11 is equal to 8 समझ मैं थोड़ा ध्यान से मतलब आप लोगों को नंबर लगाना परेगा क्योंकि हमें बोला गया है कि निकेटिव इंटेजर होना परेगा दो नंबर ही हमें निकेटिव होना परेगा एंड उसका आंशार आना परेगा पोजिटिव तो उसके लिए हमें क्या क आप तो आभी कॉश्ण नंबर बी देख लेते हैं इसमें दिया गया है कि राइट ए निकेटिव इंटेजर आने पोजिटिव इंटेजर फूस्साम इस माइनस 5 ओके समझ में आ रहे हैं आपको इसमें क्या बोला गया है हमें दो नंबर लेना है उसमें से एक निकेटिव ह एक पोजिटिव होगा ठीक है तो दो नमबर एक तो निकरिव आएगा एक पोजिटिव आएगा ठीक है उसको क्या करना है साम करना पड़ेगा मतलब प्लास करना पड़ेगा प्लास करके हमें कितना निकालना है माइनस फाइब निकालना है तो सबसे पहले ध्यान से देखना परेगा कि minus 5 निकालने के लिए कि हमें क्या number लेना परेगा क्योंकि हमें बोला गया है कि एक number हमारा positive आएगा तो इसमें हम ना लिखेंगे तो इसमें देखो minus 10 plus 5 अगर हम करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा minus 10 minus plus 5 ओके minus 10 में से plus 5 अगर सले जाए तो क्या निकल कहाएगा minus 5 ओके तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यह number हमारा negative है और यह number हमारा positive है उसमें condition यही था कि एक integer होना परेगा negative और एक होना परेगा positive समझना है और उसका sum मतलब add करके हमें क्या निकला परेगा minus 5 तो इसका answer हमारा कितना निकल कहाएगा है minus 10 plus 5 is equal to minus 5 ओके तो next question number C देख लेते हैं इसमें दिया क्या है write a negative integers and a positive integers whose difference is minus 3 मतलब क्या बोला गया है कि दो numbers को हमें minus करना परेगा minus करके हमें क्या निकलना है minus 3 को निकलना है ठीक है लेकिन जो number मतलब जो integers हम लेंगे उसमें से एक negative होना परेगा एक positive होना परेगा तो देख लेते हैं हम क्या क्या लेंगे तो सबसे पहले हम minus 8 को लेंगे उसके साथ एक positive number होना परेगा उसमें हम 5 डाल देंगे ठीक है तो उसमें क्या आ जाएगा minus 3 आ जाएगा ठीक है लेकिन इसमें हमें बोला गया है कि difference करना को ठीक है तो इसमें हम क्या करें इसको अल्टर करके हम लिखेंगे तो सबसे पहले हम 5 लिखेंगे तो 5 minus 8 is equal to कितना आएगा minus 3 आएगा विकोज हमें minus करने के लिए बोला गया है तो हम क्या करेंगे minus 8 को पिछे रखेंगे तो अभी इसका अंच्रा आ जाएगा क्या 5 minus 8 is equal to minus 3 तो अभी आज के वीडियो में से वितना ही था अगर कोई दाओ थे तो प्लिस कॉमेंड डाउन कर ले ना तो आज के वितना ही वीडियो रेखने के लिए बहुत बहुत धेज़ा बात है